नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं दैनिक पंचांग की। 3 अप्रैल 2020 शुक्रवार का दिन है। चैत्र मास शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है। नक्षत्र है पुष्य और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के पचास मिनट से लेकर बारह बज के बत्तीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, राहु काल का समय रहेगा तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर पाँच बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। इस राहु काल में किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। दोस्तों, अगर मान लीजिए आप अपने लव पार्टनर से शादी या विवाह करना चाहते हैं और आपके घर वाले नहीं मान रहे हैं, तो ऐसे में क्या करें आप कि आपका यानी मनपसंद मैरिज शादी हो जाए। तो दोस्तों, इसके लिए आपको राधा कृष्ण की पूजा करना स्टार्ट कर दीजिए। 108 बार नित्य नाम लिया करें राधा कृष्ण की। एकादशी के दिन से स्टार्ट करें। यकीन मानिए आपके लिए चमत्कारिक लाभ होगा और आपके घर वाले भी मान जाएंगे और आपको ज़बरदस्त इसमें फ़ायदा होगा। और मनपसंद लड़के को लड़की मिलेगी और लड़की को लड़के मिलेंगे, यानी मनपसंद अपने लव पार्टनर से भी आप विवाह कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आज आगे की। दोस्तों, उसकी बाहों में सोने का अभी तक शौक़ है मुझको, मोहब्बत में उजड़ कर भी मेरी आदत नहीं बदली। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वालों के लिए। सबसे पहले जिनका बर्थडे है उनकी हमारी तरफ से हैप्पी बर्थडे, ढेर सारी शुभकामनाएं। ज़िंदगी जीने के दो तरीके हैं दोस्तों, जो पसंद है उसे हासिल कर लो, नहीं तो जो हासिल है उसे पसंद कर लो। जीवन में गिरना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है। बढ़ते हैं हाँ जब हाथ उठाने को तो अपनों का पता चलता है। गिरना बहुत ज़रूरी है लाइफ, बुरा वक्त ही हमें सिखाएगा कि कौन हमारे साथ है और कौन नहीं। तो आप बुरे वक्त में घबराइए नहीं, सिर्फ और सिर्फ पहचान कीजिए अपनों का और परायों का। आदमी छोटा हो या बड़ा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसकी कहानी बड़ी होनी चाहिए। और अगर ज़िंदगी में कुछ पाना है तो अपने तरीके बदलो, इरादे नहीं। ज़िंदगी अपने दम पर मुकम्मल तो हो जा पाती है, अपने के दम पर तो सिर्फ जनाजे उठा करते हैं। यारों, आपका भी समय आएगा, घबराइए मत। कहते हैं कि नहीं हमारा वक्त नहीं आएगा, पता नहीं कब आ जाएगा। मैं आपके खिलाफ हूँ, क्योंकि वक्त का सिक्का ज़रूर पलटता है और हर किसी का समय ज़रूर आता है, आज नहीं तो कल आता ज़रूर है। अपनी किस्मत का सूरज भी निकलेगा एक दिन, जन्नत अपने कदमों पे होगी एक दिन। दुनिया में अपना भी सिक्का उछलेगा उस दिन, हेड भी अपना होगा और टेल भी अपना होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज के लिए आपका यानी मिथुन राशि वालों के लिए शुभ रंग रहेगा ब्लू और आपका शुभ अंक रहने वाला है नाइन यानी नौ। आज का जो दिन है आपको अपने अंदर कुछ नई ऊर्जा महसूस करने और रिश्तों में सुखद समाचार देने वाला रहेगा। तो मिथुन राशि वालों, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। आपके लिए ये दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मिथुन राशि वालों के लिए, क्योंकि आप कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं और कोई बड़ा फैसला अगर लेते हैं तो बचिएगा, यानी सलाह लेकर ही लें।
और वो फैसला शुभ भी रहेगा, लेकिन फिर भी सलाह जरूर ले अपने बड़ों से। घर में कोई फैसला सोच समझ कर लीजिएगा। जैसा कि मैं हमेशा कहता आया हूँ, बड़ों से सम्मान और सहयोग पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। आज आप कुछ आध्यात्मिक और धार्मिक गतिविधियों से भी जुड़ सकते हैं। दोस्तों, क्लब या समूह का हिस्सा बनकर व्यावसायिक लक्ष्य को आगे बढ़ाया जा सकता है। आप किसी टीम से जुड़ सकते हैं, किसी बड़े कंपनी या सरकारी एजेंसी के साथ भी आपका कनेक्शन हो सकता है। उत्साह के साथ ये काम आप जरूर करेंगे। आप अपने रिश्तेदार से मिलना मत भूलिए, जिससे चोरी या दुर्घटना के बाद आपकी मदद की ज़रूरत है उसको। किसी ऐसे इंसान के साथ समय बिताना जिनका आपको बहुत पसंद ना हो। दोस्तों, आपकी खोज की वजह से हो सकता है, इसलिए आप जो सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, फैसला सोच समझ कर करें। आपकी लव लाइफ की बात करें तो इसमें कोई शक नहीं है कि यह समय बहुत ही अद्भुत और रोचक है। आप इस समय कुछ समय के लिए बताना चाहते हैं कि जबकि आपका साथी आपसे प्यार की उम्मीद रखता है, उनके भी इशारे को ज़रा समझिए। आप उनके साथ थोड़ा टाइम बिताइए, उनको बहुत आपकी ज़रूरत है और अच्छा भी लगेगा आपके साथ। व्यापार की बात करें तो कोई आज के दिन नया बिजनेस आप करने का विचार बना सकते हैं, या आप ऐसी संभावना बन रही है कि आप अपने जो पारिवारिक व्यवसाय हैं उससे भी जुड़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। नौकरी और बिजनेस में थोड़े स्थिति सामान्य रहेगी। किसी भी कार्य में जल्दबाजी मत कीजिए, संतुलन बनाए रखिएगा। स्टूडेंट की बात करें मिथुन राशि वालों के लिए तो आज आप अपने रिजल्ट से खुश रहेंगे। आने वाले दिनों में आपका अच्छा रहने वाला है, कुछ अच्छा मिल सकता है समाचार, यानी मिल सकता है अच्छा। आज आप किसी चीज़ को लेकर जल्दबाजी मत करिएगा, संतुलन बनाए रखिए। आपके हम स्वास्थ्य की बात करें तो आपके माता जी का जो काफ़ी पीछे समय से जो चल रहा था स्वास्थ्य खराब, उसमें एक शुभ समय यानी शुभ रहेगा, अच्छा रहेगा और अच्छी खबर मिल सकती है सेहत के लिए। उनकी सेहत में सुधार दिख रहा है आपकी माता को, और आप अपनी भी सेहत का ख्याल रखिएगा। वहीं आज आपके लिए उपाय, ये उपाय बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए मिथुन राशि वालों। आज आपको सुबह और शाम को हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से आज जो दुष्ट विचारों से और दुष्ट ऊर्जा से आप बच सकोगे, जिनसे आपको काम यानी आपके काम बनते चले जाएंगे, ऐसा अगर आप करते हैं तो। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और इस चैनल पर अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इसे शेयर ज़रूर करिए। जय शनिदेव।